जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, बुध ग्रह को वैदिक ज्योतिष के अनुसार नवग्रह मंडल में राजकुमार का दर्जा प्राप्त है। ऐसे में 4 फरवरी को budhvkri होकर मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे और इसके अनुसार बुद्धि और वाणी के स्वामी बुध के वक्री होने का विशेष प्रभाव इंसान के व्यवहार और उसके सोचने समझने की क्षमता पर साफ तौर पर पड़ता है। बुध ग्रह 4 फरवरी की रात ग्यारह बजकर पाँच मिनट पर वक्री गति करते हुए मकर राशि में गोचर करने लगेंगे और 4 मार्च को मार्गी होकर फिर से कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। तो आइए जानते हैं किन छह राशि के जातकों के लिए ये शुभ साबित होने वाला है। दोस्तों, इनमें पहली राशि है मेष राशि। बुध के ये गोचर से आपको करियर में सफलता दिलाने के अलावा आपके पिता को भी तरक्की दिलाएगा। ऐसे में नई चीज़ें आपको सीखने में मन लगेगा। इस दौरान शास्त्र आदि के काम से जुड़े लोगों को विशेष फायदा होने वाला है। जहाँ तक हो सके बाहर के खाने पीने से इस समय बस दूर रहें। दूसरी राशि है वृषभ राशि। इस गोचर में आपको भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। आर्थिक लाभ के साथ-साथ आपको अपनी कार्यक्षमता का, आपको अपनी मेहनत का फल मिलेगा। अच्छी सेहत रहेगी, आयु में वृद्धि होगी। दोस्तों, तीसरी राशि है कर्क राशि। ये गोचर आपको धन लाभ देगा। दस्तकारी के काम से जुड़े लोगों के लिए विशेष लाभ के मौके मिलेंगे। कोर्ट में 11 मार्च तक उसकी दलीलें आपके पक्ष में आएंगी। चौथी राशि है तुला राशि। बुध का ये गोचर आपको भूमि, भवन और वाहन का सुख देकर जाएगा। इसके अलावा दूसरी चीज़ों में भी यह आपको शुभ परिणाम देकर जाएगा, लेकिन इस बीच आपको अपनी माता के स्वास्थ्य का विशेष तौर पर ख्याल रखने की ज़रूरत है। दोस्तों, पांचवी राशि है धनु राशि। बुध के इस गोचर से आपके साथ आपके परिवार वालों के लिए भी फायदे का ये साबित होगा। इस दौरान शत्रुओं पर विजय पाने में आप कामयाब रहेंगे। साथ ही आपके धन कोष में भी वृद्धि होगी। आपकी बौद्धिक क्षमता अच्छी होने के साथ ही माता का सुख आपको मिलेगा। आखिरी राशि है कुंभ राशि। इस गोचर से आपका समाज में मान सम्मान रुतबा बढ़ेगा। साथ ही ये गोचर आपको सया सुख भी देकर जाएगा, लेकिन आपको अपने पैसे 11 मार्च तक संभाल कर रखने की ज़रूरत है। भगवान गणेश की उपासना करें, आपके लिए बहुत लाभकारी रहेगा। तो दोस्तों, ये थी वो छह राशियां जो बुध के वक्री होने से लाभान्वित होने वाली हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।